देखो ऐसा होता है ना कि बहुत सारे लोग जब नया आईफोन आता है तब वो लोग पुराने आईफोन की तरफ जाते हैं, बट जो पुराने आईफोन्स है आज की डेट में उनमें बड़े कॉम्प्रोमाइजेस है, like one twenty hertz display नहीं है बहुत सारे फोन्स में, फाइव जी नहीं है जो आईफोन ट्वेल्व के पहले वाले फोन्स है। तो लोग क्या सोचते हैं कि भाई पुराना फोन लेंगे, मस्त अच्छी कंडीशन में आईफोन चलाएंगे, मजा आएगा, लेकिन ना अब फाइव जी चाहिए सबको, दूसरी चीज वन ट्वेंटी हर्ट्ज चाहिए, तो वो दोनों चीज यहाँ पर हमको इस फोन के अंदर मिलती है। और आज की डेट में इसकी वैल्यू बहुत तगड़ी है एंड आज की डेट में इसकी डिमांड भी बहुत तगड़ी है। रियलिटी देखते हैं भाई कैसा फोन है दो हज़ार तेईस में, सब कुछ बताने वाला हूं उस वीडियो में। So hey what's up guys, my name is Zahir and this is iPhone thirteen Pro और Pro Max in two thousand twenty three. So let's begin. ये जो फोन है ये मेरे पास, मैंने जब लॉन्च हुआ था तभी लिया था। जी हाँ, बीस महीने से ये फोन मेरे पास है, सोचो। एंड uh, तभी के टाइम पे वन लाख फोर्टी थाउजेंड का था ये, to fifty six G B वाला वेरिएंट है। आज के टाइम पे अगर आप two fifty six G B variant लेने जाओगे iphone 13 तो depend on the condition and अगर उसमें वारंटी है या नहीं, बैटरी हेल्थ कैसी है, उसके ऊपर सारी चीजें डिपेंड करती हैं। अगर वो सारी चीजें अगर अच्छी हैं, कंडीशन अच्छा है, तो आपको आराम से अस्सी से नब्बे हजार के बीच में फोन मिल जाएगा। अगर समझो वारंटी में है फोन तो आपको नब्बे हजार के आसपास जाएगा, अगर वारंटी में नहीं है तो अस्सी हजार के नीचे भी मिल सकता है। तो डिपेंड करता है आपकी बार्गेनिंग स्किल और सामने वाला बंदे को कितना अर्जेंट है बेचना उसके ऊपर। अब जैसे ये मेरा फोन है, ये मैंने इसके अंदर एक्स्ट्रा वारंटी भी डाला था, तो इसके अंदर अभी भी वारंटी है, प्लस अभी इसका जो बैटरी हेल्थ है वो निन्यानवे परसेंट है and condition brand new condition होता ना वैसा कंडीशन है। इसकी वजह से ऐसी कंडीशन वाला फोन अगर आप लोग लेने जाओगे तो नब्बे हजार के आसपास तो आराम से आपको पड़ेगा। लेकिन एक लाख पचास हजार रुपए का फोन है ये वाला, अगर फोर्टीन Pro Max वगैरह अगर आप नया लेने जाते हो तो यहाँ पर आपको सीधा सीधा पचास से साठ हजार रुपया कम में ये फोन मिलता है। और पचानवे परसेंट iPhone fourteen Pro जो काम कर सकता है वो काम ये सारे कर सकता है, Pro and Pro Max जो thirteen Pro and thirteen Pro Max कर सकते हैं। मेन यही मकसद है कि भाई अगर कम पैसा दे रहे हैं हम लोग तो क्या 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 चीजें हमको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है। वो कॉम्प्रोमाइज तो ऐसा मेरे को लगा नहीं कुछ भी बड़ी चीज इसमें कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं, बट मैं सारी चीजें बताता हूँ। सबसे पहले बिल्ड क्वालिटी की बात करूंगा तो भाई अभी भी एकदम मस्त कंडीशन में है मेरा फोन, कुछ भी हुआ नहीं है फोन को, एकदम तगड़ा है मस्त। वही स्टेनलेस स्टील की बॉडी है, बैक ग्लास है, फ्रंट में भी ग्लास है, सब कुछ मस्त है, कुछ भी प्रॉब्लम है नहीं। लेकिन ये जो सिरेमिक शील्ड वाला ग्लास है भाई, इसके ऊपर स्क्रैचेस आते हैं, तो आप लोग अगर फोन ले रहे हो, कोई भी फोन आईफोन ले रहे हो तो फटाक से ग्लास लगवा लो। टूटता जल्दी नहीं है लेकिन स्क्रैचेस आने के बहुत खतरे रहते हैं, तो वो याद रखना, ठीक है। बाकी स्टेनलेस स्टील बहुत मजबूत है, कुछ भी हुआ नहीं मेरे फोन में अभी तक के, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आया एक्सेप्ट अ कैमरा प्रॉब्लम। इसके अंदर जो थ्री एक्स वाला कैमरा था उसके अंदर बहुत भयंकर इशू आ गया था, तो मैं आपको सर्विस सेंटर की भी हकीकत बताता हूँ थोड़ी देर में, भाई ये वीडियो में बने रहना। बाकी बिल्ड क्वालिटी में मेरे को कोई इशू नहीं है, लेकिन वही भाई अभी भी ये बड़ा फोन है, जो अगर आप प्रो लोगे तो छोटा रहेगा। ये काफी बड़ा फोन है, दो सौ चालीस ग्राम, सेवन पॉइंट सेवन मिलीमीटर की थिकनेस है, बहुत हैवी हो जाता है कवर ववर लगाने के बाद डेफिनेटली हैवी हो जाता है, लेकिन आदत पड़ जाती है उसकी, टेंशन नहीं है। बड़ा होने के साथ में स्टेनलेस स्टील है तो प्रीमियमनेस तो भाई ऐड करता ही है ये फोन। एंड ये जो व्हाइट वाला है मेरे पास, ये भाई थोड़ा पर्लिश टाइप का है, बहुत तगड़ा दिखता है भाई। प्लस इसके अंदर हमको I P sixty eight की वाटर रेजिस्टेंट रेटिंग, वो सारी चीजें तो मिल ही जाती है, उसका टेंशन नहीं है। फ्रंट में हमको ये six point eight six point seven inch की ओलेड स्क्रीन देखने को मिलती है, बारह सौ निट्स की पीक ब्राइटनेस है। मेरे को ब्राइटनेस वगैरह में अभी तक कोई शिकायत आई नहीं, मस्त चलता है, मजेदार है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जो फोर्टीन Pro Max है ना, वो अगर आप धूप में ज्यादा देर तक के रखोगे तो ये वाला जो है ब्राइटनेस जल्दी कम करता है कंपेयर टू that phone. तो ये चीज मैंने नोटिस करा है, लेकिन ऐसा कोई मेजर इशू नहीं है, कौन धूप में बहुत ज्यादा देर चलता नहीं है और इतने कम होने के बाद भी ऐसा कोई मेजर इशू नहीं आता। आप धूप में तो गेम खेलोगे नहीं आप, ये चीज है, लेकिन धूप में अगर आप फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग करते हो तो ये जो फोन है थोड़ा सा अपना जो ब्राइटनेस है वो कम कर लेता है। तो ये चीज मैंने नोटिस करी है, लेकिन ऐसा कोई मेजर इशू मैंने नहीं देखा भाई कि इसमें कुछ प्रॉब्लम हो। बाकी डिस्प्ले की क्वालिटी एकदम जबरदस्त है, मस्त चलता है, बहुत हाई डेंसिटी वाला, हाई पिक्सल डेंसिटी वाला डिस्प्ले है, बहुत अच्छी क्वालिटी का ओलेड है, कोई भी टेंशन नहीं है। Plus one twenty hertz refresh rate भी है इसके अंदर, प्रो मोशन एप्पल बोलता है, एकदम स्मूथ चलता है, मजा आता है भाई, सब जगह एकदम स्मूथनेस रहती है, तो ये मेरे को काफी अच्छा लगा। लेकिन पहले ना हर एप्लीकेशन में स्मूथनेस वन ट्वेंटी हर्ट्ज रहती थी, लेकिन अभी ना कुछ कुछ एप्लीकेशन जैसे गूगल पे हो गया, तो ये गूगल पे में जब मैं कुछ खोलता हूँ ना तो देखो ये सिक्सटी हर्ट्ज पे चलेगा, पता नहीं क्यों यार। पहले ना हर जगह पूरा प्रॉपर वन ट्वेंटी हर्ट्ज रहता था, लेकिन यहाँ पर ये चीज कम हो गई, पता नहीं क्यों। बाकी परफॉर्मेंस की बात करूँ तो A fifteen bionic chipset आता है, ये फाइव नैनोमीटर पे बना हुआ चिपसेट है, बहुत तगड़ी परफॉर्मेंस देता है। जो फोर नैनोमीटर पे बना हुआ है एप्पल का ए सिक्सटीन बायोनिक आता है, और इसके अंदर साइड बाय साइड अगर आप रख के कंपैरिजन करोगे तो कुछ भी डिफरेंस नहीं मिलेगा। मतलब मैंने साइड बाय साइड रख के इस iphone fourteen pro से कंपेयर किया है, कुछ भी फर्क नहीं है भाई, एकदम सेम टू सेम रिजल्ट है। दोनों का परफॉर्मेंस एकदम तगड़ा है, कहीं पे भी मेरे को कोई शिकायत नहीं है भाई परफॉर्मेंस में, एकदम सुपर परफॉर्मेंस है, काफी फास्ट है, काफी स्मूथ है, कोई ऐसा मेरे को मेजर इसके अंदर शिकायत देखने को नहीं मिला, ये चीज मेरे को अच्छी लगी। ठीक है, गेमिंग वगैरह हो गया, सारी चीजें एकदम तगड़ा आप इसके अंदर कर सकते हो, तो ये मेरे को सही लगा, मतलब कोई प्रॉब्लम है नहीं परफॉर्मेंस में। आपको ऐसा लगे कि भाई प्रॉब्लम है, भाई ए फिफ्टीन भी बहुत तगड़ा है तो <laughs> समझ लो। बाकी वही सॉफ्टवेयर की बात करूँ तो आई ओ एस सिक्सटीन पॉइंट फाइव यहाँ पर भी चल रहा है एंड बहुत सारे आई ओ एस के अपग्रेड आएंगे इसके अंदर, तो टेंशन लेने की आपको जरूरत है नहीं। अभी एक ही जनरेशन ओल्ड है तो आपको सॉफ्टवेयर का भी इशू नहीं है भाई, बहुत टाइम तक के सॉफ्टवेयर सपोर्ट भी मिलेगा इसके अंदर, तो सॉर्टेड है इस मामले में। एंड सॉफ्टवेयर अच्छा है, मेरे को बग्स वगैरह भी बहुत कम नोटिस होते हैं इस फोन के अंदर, तो ये भी काफी अच्छी चीज है। ठीक है, बाकी बैटरी लाइफ की बात करूँ तो भाई यहाँ पर अभी भी मैं इस फोन से इंप्रेस्ड हूँ। मतलब ये फोन मैंने पहले स्टार्टिंग में काफी टाइम तक ऐसा प्राइमरी फोन यूज किया, उसके बाद मैंने रखा था, मतलब नॉर्मली स्टूडियो पर रखा था, लेकिन अभी पिछले कुछ टाइम से दो तीन दिन मैंने इसको वापस एज अ प्राइमरी फोन बना के यूज किया है। एंड uh, मैंने बैटरी लाइफ नोटिस करी भाई, बहुत तगड़ी बैटरी लाइफ है, लाइक दस घंटे की स्क्रीन ऑन टाइम में निकालता है। मैं आपको दिखाऊं तो देखो यहाँ पर देखो, एक बार फुल चार्ज किया तो eight hour twenty eight minutes plus eight hour twenty eight minutes के बाद में three hour forty two minutes, मतलब दस घंटे के ऊपर की बैटरी लाइफ एक ही दिन में निकाल दिया भाई। बहुत क्रेजी स्क्रीन ऑन टाइम है, मतलब बैटरी लाइफ भाई इसकी बहुत तगड़ी, आपको आराम से डेढ़ दिन की बैटरी लाइफ मिलेगी। इवन अगर आप लाइट यूजर हो तो दो दो दिन की बैटरी लाइफ मिलेगी इस फोन के अंदर, जो कि बहुत क्रेजी है। बट चार्जिंग होने को भी टाइम लगता है भाई इसकी बैटरी, बीस वॉट का ही चार्जर आता है और वायरलेस चार्जिंग के लिए MagSafe वगैरह का कनेक्टर वो ज़्यादा चिपक जाता है, वो वाला कनेक्टर भी इसके अंदर काम करता है, वो सारी चीजें तो आती है। तो मतलब आप चार्ज तो हो जाता है लेकिन स्लो होता है compare to other Android phone जो आप इस प्राइस सेगमेंट में लोगे तो। उसके बाद नेटवर्क वगैरह की बात करूँ तो फाइव जी है, मस्त वाला फाइव जी है। फाइव जी पे ओवर हीटिंग भी मैंने नोटिस नहीं करा और बहुत फास्ट फाइव जी चलता है, नेटवर्क वगैरह जबरदस्त है। कॉल वगैरह करके देखा कोई इशू नहीं है भाई, कॉल वगैरह पहले से अच्छा था इसका, इसमें भी कोई इशू नहीं है। साउंड क्वालिटी जबरदस्त, स्टीरियो स्पीकर्स, सारी चीजें जो बेसिक चीजें है ना वो सॉर्टेड है। और ये आईफोन है भाई, वो भी सबसे खतरनाक वाला लास्ट ईयर का, तो आप समझ लो ना सारी चीजें एकदम टॉप ऑफ the line है, कोई प्रॉब्लम है नहीं। अब अगर बात करूं कैमरास की तो भाई यहाँ पर है ना बारह बारह मेगापिक्सल के तीन कैमरा रियर में देखने को मिलते हैं। अभी तक ये सीरीज तक अड़तालीस मेगापिक्सल नहीं आया था, सब बारह बारह मेगापिक्सल के। ये थ्री एक्स टेलीफोटो जूम लेंस है और दो मेन बारह मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और मेन सेंसर है, फ्रंट में बारह मेगापिक्सल है। बाकी कैमरास जो है बारह मेगापिक्सल आप समझ रहे हो, लेकिन भाई फ्लैगशिप लेवल के कैमराज है, ऑलमोस्ट नाइंटी परसेंट सिमिलर है iphone 14 pro के, मतलब नेक ऑन नेक अगर आप रखोगे तो भी ऐसा कोई फर्क मेरे को महसूस नहीं हुआ। बहुत तगड़ी कैमराज है, बहुत ही रिलायबल, बहुत जबरदस्त कैमराज है, कोई इशू मेरे को देखने को नहीं मिला। अच्छी पोर्ट्रेट्स, अच्छे नाइट शॉट्स, अच्छी वीडियोस, भाई सब कुछ सॉर्टेड है भाई। वीडियो एंड फोटो के मामले में सुपर्ब है। फ्रंट फेसिंग कैमरा भी काफी अच्छा है, लेकिन एंड्रॉइड में मेरे ख्याल से फ्रंट फेसिंग कैमरा ज्यादा बेटर होता है कंपेयर टू आईफोन। सो ये चीज है और वो पर्सनल प्रेफरेंस भी होता है इन my personal opinion. बाकी ओवरऑल कैमरास बहुत ही तगड़े हैं, कोई इशू नहीं है। स्पेशली अगर आप वीडियो बनाते हो तो उनके लिए तो भाई जबरदस्त है, क्या तगड़ी वीडियोस बनाता है ये फोन। बाकी इसके अंदर थ्री एक्स वाला जो कैमरा था मेरा, पता नहीं कैसे खराब हो गया था, अचानक से ऐसा शेक हो रहा था, मतलब कुछ भी फोटो खींचो या वीडियो बनाओ ना तो शेक होता था, प्लस आवाज भी आती थी कैमरे के मॉड्यूल में। मैं सर्विस सेंटर लेके गया, सर्विस सेंटर जिस दिन लेके गया ना उसके पांच छह पांच से छह दिन बाद मेरी वारंटी एक्सपायर होने वाली थी। तो बंदा बोला कि भाई आप काम करो, वारंटी भी ले लो और सर्विस सेंटर में दे दोगे आपका फोन भी बन जाएगा, आपको एक्स्ट्रा एक साल की वारंटी मिल जाएगी। मैंने पैंतालीस रुपया दे के वारंटी ले लिया, ठीक है मिल गई। उसको मैंने फोन भी जमा कर दिया, फोन गया बैंगलोर, चेक होके वापस आया। उन लोग बोलते हमको इशू ही नहीं मालूम पड़ा, इशू हमने रेप्लिकेट ही नहीं कर पाया। वापस दिख भी रहा है मेरे को वहां पे सामने कि भाई इसके अंदर प्रॉब्लम है, और वो बंदा भी देख रहा है सर्विस सेंटर वाला भी, तो भी बोलता है भाई अभी नहीं हो रहा तो अभी क्या करूँ। वो मेरे को बोला कि आप एक काम करो, एप्पल सर्विस सेंटर में कॉल करो। तो मैंने कॉल करके अपॉइंटमेंट लिया, उसको बंदे को कॉल किया, उसने पूरा ऑनलाइन मेरे को समझाया, दुनिया भर का प्रोसेस हुआ भाई। और उसके बाद उन लोग ने बोला कि अब हो गया सब कुछ, आपका सारा चीज हो गया, आप खाली कहीं पे भी अपॉइंटमेंट लेके आप सर्विस सेंटर में दे दो, आ, सारा डेटा आपका अपलोडेड है, आप खाली सर्विस सेंटर में जमा कर दोगे ना तो आपका फोन बन के रिटर्न आ जाएगा। लेकिन अब मैं बोला यार अभी वापस जाऊंगा फिर मगजमारी होगी, इससे अच्छा मेरा दोस्त रहता है तो उस, उसका सर्विस सेंटर में पहचान है तो उसको दे दिया, तो उसने सर्विस सेंटर में दिया, फिर बन के आया, छह से सात दिन में बन के रिटर्न आ गया बाद में। तो सर्विस I feel थोड़ा सा और इंप्रूव करने की जरूरत है भाई। बड़ी बड़ी बातें हैं लेकिन यहाँ पर सर्विस उतनी तगड़ी नहीं है। फर्स्ट टाइम मैंने भेजा, उन लोगों को सर्विस ही नहीं मिली, मतलब उन लोगों को प्रॉब्लम ही नहीं मिली फोन के अंदर भाई। साफ साफ दिख रहा था कि इतना इशू है, वो थर्ड वाला कैमरा वाइब्रेट करता है, आवाज आती है, फिर भी इन लोगों को पता नहीं चला भाई। लेकिन वो सारी चीज़ें चेंज होने के बाद में एकदम ब्रांड न्यू हो गया फोन, एकदम मस्त हो गया, अभी वारंटी भी है, सब कुछ हो गया बताओ। लेकिन कैमराज वगैरह बनने के बाद में कोई इशू मेरे को उसके बाद फेस नहीं हुआ। बाकी सेफ्टी सिक्योरिटी की बात करूँ तो हमको Face I D मिलता है एंड बहुत ही ज़्यादा फास्ट तरीके से काम करता है। बटन दबाया खुल गया, लॉक हुआ, बटन दबाया खुल गया, एकदम सुपर्ब है, कोई इशू नहीं है। तो अब ये प्राइस में ना guys I think one of the best iPhone है। और एक समझदार इंसान कोई है अपने पैसों के बारे में समझता है तो I think देखो अभी थर्टीन Pro Max या थर्टीन pro लेना ज्यादा समझदारी है fourteen Pro and fourteen Pro Max के कंपैरिजन में। अगर आपके पास भाई अंधे में पैसा तो आप ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप समझदार हो, थोड़ा सा अपना पैसे की वर्थ जानना रखना चाहते हो तो ले सकते हो भाई, ये वाला फोन ज्यादा बेटर है। अब नेक्स्ट ईयर जब आईफोन फोर्टीन फिफ्टीन वगैरह आ जाएगा तो फोर्टीन ले लेना, तो ऐसे एक साल बाद अगर अपग्रेड करते हो तो ज्यादा बेटर है। मेरे काफी दोस्त लोग ऐसे ही करते हैं, तो वो चीज मेरे को सही लगती है। लेकिन यहाँ पर मेरे को फोन अभी के टाइम पे दो हज़ार तेईस में बहुत तगड़ा लगता है, even better than iPhone fourteen Pro and fourteen Pro Max, अगर आप थोड़ा सा फाइनेंशियली सेंस बनाना चाहो तो। बाकी आपकी मर्जी भाई, मैंने तो बता दिया, मेरे हिसाब से बहुत तगड़ा फोन है, आप डेफिनेटली ले सकते हो। वैसे गाइज मेरे पास बहुत सारे फोन्स पड़े हुए हैं, बहुत सारे आईपैड्स भी हैं, मैं सोच रहा हूँ इनको बेचूं, तो I am thinking कि एक Instagram का नया पेज बनाता हूँ, शॉप Tech Buffet ऐसा कुछ करके, नीचे मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो वो पेज पे मुझे फॉलो कर लो। एंड मोस्ट प्रोबेबली हम सेल ना उसी पेज के थ्रू करेंगे सारा, जो ये जब अपने फोन्स आते हैं मैं सारे फोन्स खरीदता ही हूँ, रिव्यू करने के बाद बेच दूंगा। तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो मेरे को बताओ, मैं वो पेज बनाऊंगा वहां पर। अगर आपने फॉलो किया, अगर आपको चाहिए तो फॉलो करके रखो। सारी जो भी डील्स होगी मेरे पास जो मैं सेल करने वाला रहूंगा वो पेज पे डालता रहूंगा। फिर अगर आपको खरीदना रहेगा तो आप वहां से डायरेक्ट खरीद सकते हो। बाकी इतना ही था इस वीडियो में। I hope आपको अच्छा लगा होगा वीडियो। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। And thank you so much for watching this video guys, bye bye.